वेलकम टू सना ओलाइंग क्लासेश तो आज की वीडियो में हम सॉल्व करने वाले हैं सेवा रत सिक्षक पर सिक्षर उच प्रात्मिक इस तरिये विज्यान कर देखे हम आज 5 एवोलूशन सॉल्व करेंगे इस वीडियो में तो चलिए स्टार्ट करते हैं देख लेते हैं कि कौन कौन से एवोलूशन हम इस वीडियो में सॉल्व करने वाले हैं तो देखे पहला है द्यानिक जीवन में विज्यान दूसरा है जन्तू में पोशर तीसरा है शूश्म जीयों की समान जनकारी एवं वर्गी करण और चौथा है जन्तू में जनन और लास्ट है पोधो में जनन हम इस वीडियो में पाँचो एवोलूशन सॉल्व करेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं अगर आपने पिछले एवोलूशन नहीं सॉल्व की हैं और आप आसानी से सॉल्व कर सकें तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो देखिए सबसे पहले हम सॉल्व करने वाले हैं द्यानिक जीवन में विज्ञान वो हम एसेस्मेंट सॉल्व करेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो देखे पहला कोशन दिया गया है रफ्रीजरेटर के क्लोरो-फ्लोरो-कार्बन-गैस से कौन सा पर्दूशण हो रहा है ओप्शन से इसके वायू पर्दूशण, दूसरा है जल पर्दूशण, तीसरा है ध्वनी पर्दूशण और लास्ट है अंत्रिश परदूशर तो इसका जो option सही है वो है वायू परदूशर इस पर हम क्लिक कर देंगे और next कर देंगे next question दिया गया है कौन सा सुमेल सही है option से इसके कलपना चावला, एंटिबॉइटिक्स की खोड़, दूसरा है माइकल फेराडे, विदुद बर्द, तीसरा है मैडम क्योरी, पॉलोनियम और last है आइंस्टीन मिसाइल तो इसका जो अंसर सही है वो है मैडम मैरी क्योरी, पॉलोनियम हम इस पर क्लिक कर देंगे और next कर देंगे next question दिया गया है निम्ड में कौन विदेशी विद्यानिक है option से इसके सीवी रमन, दूसरा है माइकल फेराडे, तीसरा है मेगनाज साहा और last है डाक्टर हर गोविन कुराना तो इसका जो अंसर सही है वो है माइकल फेराडे हम इस पर क्लिक कर देंगे और next कर देंगे next question दिया गया है निम्ड में कौन सा विज्ञान और तकनीक का अविवेक पूड उप्योग है option से इसके ओजोन परत में छिद्र, दूसरा है मानो बस्ती में कूडे कच्रे, तीसरा है असेमित भूजलन के दोहन और last है उप्रोक सभी सही है तो इसका जो आंसर सही है वो है last, उप्रोक सभी सही है इस पर हम क्लिक कर देंगे और next कर देंगे next question दिया गया है निम्ड में कौन सा आधुनिक रक्षा का साधन है option से इसके वायू पर दूशर, दूसरा है मिसाइल, तीसरा है परमाडू बम और last है सभी तो इसका जो आंसर सही है वो है सभी हम इस पर क्लिक कर देंगे और next कर देंगे question दिया गया है रसाइनिक उर्वरक के अधिक प्रियोग से कौन सा परदूशर हो रहा है option से इसके वायू पर दूशर, दूसरा है जल पर दूशर, तीसरा है ध्वनी पर दूशर और last है अंतरिश पर दूशर, तो इसका जो आंसर सही है वो है जल पर दूशर, इस पर क्लिक कर देंगे और next कर देंगे next question दिया गया है कौन सा सुमेल सही नहीं है option से इसके इस रामा नुजम अंतरिश विग्यान, दूसरा है सर जगदीश चंदवोष, पौदकी सवेदन शीलता, तीसरा है डाक्टर हर गोविन खुराना, आनुवनशिकी कोड की स्थापना, last है होमी जहांगीर, भाबा, परमाडू और कास्मिक विकी करण तो इसका जो आंसर सही है वो है इस रामा नुजम अंतरिश विग्यान, इस पर हम क्लिक कर देंगे और next कर देंगे, next question दिया गया है निम्ड में कौन सा नाम भारतिय विग्यानिक का है, option से इसके सीवी रमन, दूसरा है मैडम मैरी कुरी, तीसरा है मानो बस्ती में कूडे क कच्रे और last है अलबर्ड आइंस्टीन, यहां पर देखें जो तीसरा option है वो मिस्प्रिंट हो गया है, यहां पर किसी का नाम होना चाहिए था, फिर भी यहां पर जो आंसर सही है वो है सीवी रमन, हम इस पर क्लिक कर देंगे और next कर देंगे, next question दिया गया है, निम्ड में क कुड़े कच्टे और last है असाइमित भूजल के दोहन, तो इसका जो आसे सही है वो है बान कर निर्माड कर विद्दुत उद्पन करना, हम इस पर क्लिक कर देंगे और next कर देंगे, next question दिया गया है, निम्ड में कौन सा परंपरागत रक्षा का साधन है, option से इसके टैंक, द पर क्लिक कर देंगे, देखें, इसकोर हमारे 10 out of 10 आ गया है, इसका मतलब कि सारे question सही तरीके से solve हो गये है, चलिए next evolution solve करते हैं, जिसका नाम है जीवो में पोशर और वो solve करते हैं, पहला question दिया गया है, पूर भोजी पोशर को किते भागों में बाटा गया है, option से इसके दो दूसरा है चार, तीसरा है तीन और लास्ट है पाँच, तो इसका जो आंसर सही है वो है तीन, इस पर हम क्लिक कर देंगे और next कर देंगे, next question दिया गया है, 100 पोशी जो अपना भो के शरीर में रहे कर भोज़न ग्राहर करता है, option से है सही दूसरा है गलत, तो इसका जो आंसर सही है वो है घलत, हम इस पर क्लिक कर देंगे और next कर देंगे, next question दिया गया है, कववा किस वर्ग में आता है, option से इसके शाकाहारी दूसरा है मांसाहरी, तीसरा है सरवहारी और प्रिक से कोई नहीं तो इसका झांसर सही है वह सर्वाहारी हम इस पर क्लिक कर देंगे और नेक्स्ट करेंगे और नच्स कोशन दिया गया है निम लिखित में से कौन पर जीवी नहीं है उप्शन से अम, मरवेल, दूसरा है, प्लाजो, मिडियम, तीसरा है, इसकरीज, और लास्ट है केच्वा तो इसका जो आंसर सही है, वो है केच्वा, हम इस पर क्लिक कर देंगे और next कर देंगे नेक्स्ट कोशन दिया गया है, पर पोशी पोशर नहीं है आप्शन से इसके मृत्तोप जीवी, दूसरा है पर जीवी, तीसरा है पूर भोजी और लास्ट है मानसा हारी तो इसका जो आंसर सही है वो है मानसा हारी इस पर हम क्लिक कर देंगे और नेक्स्ट कर देंगे नेक्स कोशन दिया गया है मांसा हारी वो जीव जो मास के भोजन के रूप में लेते हैं आप्शन से सही दूसरा है गलत तो इसका जो आंसर सही है वो है सही इस पर हम क्लिक कर देंगे और नेक्स्ट कर देंगे next question दिया गया है सभी पौदे 100 पोशी होते हैं options है गलत दूसरा है सही तो इसका जो आंसर सही है वो है सही हम इस पर click कर देंगे और next कर देंगे next question दिया गया है पर जीवी जो दूसरे जीवों पर नर्भर होता है options है गलत दूसरा है सही तो इसका जो option सही है वो है गलत इस पर हम click कर देंगे और next कर देंगे next देखे submit का option आ गया है submit पर click कर देंगे देखे score 10 out of 10 आ गया है इसका मतलब कि सारे question सही तरीके से solve हो गए है अब चलिए बढ़ते हैं next evolution की तरफ और वो solve करते हैं जिसका नाम है शूश्म जीवों की समान जानकारी और वो solve करेंगे देखे पहला question दिया गया है 6 रोग होता है option से इसके proto जोवा दौरा दूसरा है कवक दौरा तीसरा है जिवारू दौरा और last है वायरिस दौरा तो इसका जो आंसर सही है वो है जिवारू दौरा इस पर हम क्लिक कर देंगे और next कर देंगे next question दिया गया है विशारू जनित रोग है option से इसके malaria दूसरा है है जा तीसरा है पोलियो और last है 6 रोग तो इसका जो आंसर सही है वो है polio हम इस पर click कर देंगे और next कर देंगे देखे next question दिया गया है नीबू में canker रोग इसके द्वारा होता है option से इसके विशारू द्वारा, दूसरा है जिवारू द्वारा, तीसरा है कवक द्वारा और last है proto जोवा द्वारा तो इसका जो आंसर सही है वो है जिवारू द्वारा हम इस पर click कर देंगे और next कर देंगे next question दिया गया है गेहूं का काला किट नामक रोग होता है option से कवक द्वारा, दूसरा है शेवाल द्वारा, तीसरा है जिवारू द्वारा और last है proto जोवा द्वारा तो इसका जो आणसे सही है वो है कवक द्वारा हम इसका पर क्लिक कर देंगे और नेक्सट कर देंगे देखें, नेक्स्ट कोशन दिया गया है पेंस्लीन नामक प्रती जैविक दवा बनाई जाती है option से इसके जिवारू, दूसरा है कवक, तीसरा है विशाडू और last है शेवाल तो इसका जो anser सही है वो है कवक उस पर हम क्लिक कर देंगे और next कर देंगे देगे next question दिया गया है malaria रोक किसके द्वारा होता है option से इसके amoeba द्वारा, दूसरा है जिवारू द्वारा, तीसरा है प्लाजोडियम द्वारा और last है इन में से coin ही तो इसका जो answer सही है वो है प्लाजोडियम द्वारा हम इस पर click कर देंगे और next कर देंगे next question दिया गया है चैना या मतर की जडों की गाठों में पाया जाने वारा जिवारू का नाम है option से इसके rhizobium, दूसरा है clasterium, तीसरा है azotobacter और last है कवक तो इसका जो answer सही है वो है rhizobium हम इस पर click कर देंगे और next कर देंगे देखे next question दिया गया है chloroline नामक परतिजैविक दवा बनाई जाती है option से इसके chlorella, दूसरा है कवक, तीसरा है जिवारू और last है विशारू तो इसका जो answer सही है वो है chlorella हम इस पर click कर देंगे और next कर देंगे देखे next question दिया गया है शूष्म जीवी हमारे लिए होते हैं option से इसके लाबधायक, दूसरा हानी कारक, तीसरा है लाबधायक, एवं हानी कारक दोनों और last है इन में से कोई नहीं तो इसका जो answer सही है वो है लाबधायक, एवं हानी कारक, दोनों इसका जो answer सही है वो है सरवत्र, हम इस पर क्लिक कर देंगे और next कर देंगे देखे submit का option आ गया है, submit पर क्लिक कर देंगे देखे score 10 out of 10 आ गया है, इसका मतलब सारे question सही तरीके से solve हो गए है तो चलिए बढ़ते हैं next evolution की तरफ और वो solve करते हैं, जिसका नाम है जन्तूओं में जनन चलिए start करते हैं देखे पहला question दिया गया है, इस तरीके किस जनन अंग में भूर का आरोपड होता है option से इसके अंडाश है, दूसरा भी जार तीशा है option से इसके अंडाश है, दूसरा है बी जार, तीसरा है पिताश है और लास्ट है गरभाश है तो इसका जो आंसे सही है, वो है गरभाश है इस पर हम क्लिक कर देंगे और next कर देंगे next question दिया गया है, अंड जनन में क्या बनता है option से इसके लाल रख कडिकाएं, दूसरा है मूत, तीसरा है अंडाडू और लास्ट है शक्राडू तो इसका जो आंसे सही है, वो है अडाडू, हम इस पर क्लिक कर देंगे और next कर देंगे next question दिया गया है, ब्रहमा निशेशन किसमें पाया जाता है guy दूसरा है, मेढग, तीसरा है दोता और last है शेर तो इसका जो आंसे सही है, वो है मेढग, हम इस पर क्लिक कर देंगे और next कर देंगे next question दिया गया है, सजीव, प्रजग, जीव है option से मनुष्य दूसरा है, मगरमच, तीसरा है, तोता घोड़ा और last है प्लेटिपस तो इसका जो आंसे सही है, वो है मनुष्य, हम इस पर क्लिक कर देंगे और next कर देंगे next question दिया गया है, अन्ड प्रजग, जीव है option से गाय, दूसरा है, कुत्ता, तीसरा है, घोड़ा और last है मगरमच, तो इसका जो आंसे सही है, वो है मगरमच, इस पर हम क्लिक कर देंगे और next कर देंगे next question दिया गया है, अमीबा में जनन होता है, option से इसके बिजारू दौरा दूसरा है, दूइखंड़न दौरा तीसरा है, मुकुलन दौरा और last है जड़ दौरा तो इसका जो आंसे सही है, वो है दूइखंड़न दौरा हम इस पर क्लिक कर देंगे और next कर देंगे next question दिया गया है, प्रूशों में मुक जनन अंग है, option से इसके वर्षर दूसरा है शक्राड़ू, तीसरा है अड़ाशे, last है शिशन तो इसका जो आंसे सही है, वो है वर्षर हम इस पर क्लिक कर देंगे और next कर देंगे next question दिया गया है, एक लिंगी प्राड़ी है, option से इसके मनुश्य दूसरा है जोग, तीसरा है केच्वा और last है सभी तो इसका जो आंसे सही है, वो है मनुश्य हम इस पर क्लिक कर देंगे और next कर देंगे देखे next question दिया गया है, नर युगमक किसमें बनते हैं, option से इसके वर्षर, दूसरा है यकरित, तीसरा है अड़ाश्य और last है वरिक तो इसका जो आंसे सही है, वो है वर्षर हम इस पर क्लिक कर देंगे और next कर देंगे देखे next question दिया गया है, निसेशन के फल सरूप बनता है, option से इसके brood, दूसरा है युगमनज, तीसरा है रूधिर और last है मूद्र तो इसका जो आंसे सही है, वो है युगमनज, हम इस पर क्लिक कर देंगे और next कर देंगे देखे, submit को option आ गया है, submit पर क्लिक कर देंगे देखे, score 10 out of 10 आ गया है, इसका मतलब की सारे question सही तरीके से solve हो गए है तो चलिए बढ़ते हैं next evolution की तरफ और वो solve करते हैं देखे, पहला question दिया गया है, काईक जनन के लाब है, option से इसके एक ही लक्षड को कई पीड़ी तक बनाये रखा जा सकता है दूसरा है, रोग मुक पौदे उगाये जा सकते हैं, तीसरा है, इसमें बीजो की आवशकता नहीं होती है और last है उप्रोक सभी, तो इसका जो आंसर सही है, वो है उप्रोक सभी, हम इस पर क्लिक कर देंगे और next कर देंगे देखें, next question दिया गया है, push में माता जनन भाग है, option से इसके अड़ाशे, तूसरा है दलपुंच, तीसरा है पुमंग, और last है यूग मनश, तो इसका जो आंसर सही है, वो है अड़ाशे, इस पर हम क्लिक कर देंगे और next कर देंगे देखें, next question दिया गया है, पराग कड का प्रतिकार पर इस्थांतरड कहलाता है, option से इसके निशेशन, दूसरा है परागड, तीसरा है जनन, और last है फल का बनना, तो इसका जो आंसर सही है, वो है परागड, हम इस पर क्लिक कर देंगे और next कर देंगे देखें, next question दिया गया है, ब्रियो फिलम में जनन किसके द्वारा होता है, option से इसके तना, दूसरा है पत्ती, दीसरा है जड़, और last है पुश्प, तो इसका जो आंसर सही है, वो है पत्ती, इस पर हम क्लिक कर देंगे और next कर देंगे देखें, next question दिया गया है, फलम बीजो का प्रकीर डण किसके द्वारा होता है, option से इसके जल द्वारा, दूसरा है, जनतो द्वारा, तीसरा है वायू द्वारा, और last है सभी के द्वारा, तो इसका जो आंसर सही है, वो है सभी के द्वारा, हम इस पर क्लिक कर देंगे और next कर देंगे, next question दिया गया है, जनितियम का प्रकीर डण किसके द्वारा होता है, option से जल द्वारा, दूसरा है जनतो द्वारा, तीसरा है वायू द्वारा, और last है सभी के द्वारा, तो इसका जो आंसर सही है, वो है जनतो द्वारा, इस पर हम क्लिक कर देंगे, और next कर दें तो इसका जो आंसर सही है वो है मुकुलन द्वारा हम इस पर क्लिक कर देंगे और नेक्स्ट कर देंगे देखें नेक्स कोशन दिया गया है परागर किसके द्वारा होता है आप्शन से वायू दूसरा है जल तीसरा है जनतुओं और लास्ट है सभी द्वारा तो इसका जो आंसर सही है वो है सभी द्वारा हम इस पर क्लिक कर देंगे और नेक्स्ट कर देंगे लेकिन नेक्स्ट कोशन दिया गया है नर इवं मादा युगमक के सलियन की किरिया कहलाती है अप्शन से इसके हंडन दूसरा इनिशेचन तीसरा है परागर और लास्ट है प्रकीरडन तो इसका जो आंसर सही है वो है निशेचन हम इस पर क्लिक कर देंगे और नेक्स्ट कर देंगे देखें नेक्स्ट कोशन दिया गया है नर युगमक किसमें बनते हैं option से इसके पराकड दूसरा है पुंकेसर तीसरा है अड़ाशे और last है वर्तिका तो इसका जो answer सही है वो है पराकड हम इस पर click कर देंगे और next कर देंगे देखे submit को option आ गया है submit पर click कर देंगे देखे इसको 10 out of 10 आ गया है इसका मतलब की सारे questions सही तरीके से solve हो गए हैं तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इस वीडियो को like करें, comment करें, share करें और मेरे चैनल को subscribe करना ना भूलें Thank you for watching my video